हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप अपने IELTS exam की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो IELTS Reading के ऊपर है। IELTS Reading एक ऐसा मॉड्यूल है जो कई बार बच्चों को बहुत तंग करता है। एक बार स्कोर कहीं स्टक हो जाता है तो फिर उससे आगे नहीं बढ़ता है। अगर आप भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो ये वीडियो आपने लास्ट तक देखनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। And one more thing, I have a surprise for you जो मैं इस वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा। Before I start the video, मैं आपसे एक स्टोरी शेयर करना चाहता हूं। ये वो स्टोरी है जिसको हर वो बच्चा जो IELTS Reading में स्ट्रगल कर रहा है रिलेट कर सकता है। ये स्टोरी है सुखवीर सिंह की। सुखवीर सिंह जो कि आज की डेट में कनाडा में है, वेल सेटल्ड है। उसने अपने और अपनी फैमिली के सपने पूरे कर दिए हैं। He is very happy, his family is very happy. लेकिन आज से दो साल पहले तक ऐसा नहीं था। क्यों? क्योंकि तब सुखवीर IELTS की प्रिपरेशन कर रहा था और उसको IELTS की रीडिंग तंग कर रही थी। He was struggling a lot. उसने IELTS का दो बार एग्जाम दिया था और उसका स्कोर 5.5 आया था। He was literally devastated. He came to Target 9 and shared his problem. वो इतना दुखी था IELTS Reading से कि वो कह रहा था शायद IELTS उसके लिए है ही नहीं, पता नहीं वो उसको पार कर भी सकता है या नहीं। तब TARGET 9 में हमने उसको समझाया कि आपने बहुत सारा टाइम इन्वेस्ट किया है IELTS की प्रिपरेशन के ऊपर, आपकी फैमिली ने, आपके पेरेंट्स ने बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट किया है IELTS की ट्रेनिंग के लिए प्लस एग्जाम फी के अंदर। तो अब हमें इसको वेस्ट नहीं करना चाहिए, हम एक चांस और देंगे और एक महीना और प्रिपेयर करेंगे, लेकिन इस बार कुछ डिफरेंट होगा। वो डिफरेंस क्या होगा कि आपने वैसे ही पढ़ना है, वैसे ही तैयारी करनी है जैसे TARGET 9 में आपको बताया जाएगा। वही strategies, वही प्लानिंग, वही टेस्ट जो हम आपको बताएंगे। हमने सोचा था कि हम एक महीने में कर लेंगे, लेकिन हमें near about one and half month लग गया था। लेकिन डेढ़ महीने बाद जो रिजल्ट आया है that was amazing. वो बच्चा जो छह बैंड लेने के लिए स्ट्रगल कर रहा था, जिसको लगता था कि वो IELTS कर ही नहीं पाएगा, उसके 6.5 स्कोर आया। वो बिलीव ही नहीं कर पा रहा था। He was very happy, I was very happy. उसके पेरेंट्स जो उम्मीद छोड़ चुके थे कि सुखवीर कभी स्कोर ले पाएगा, वो तो बहुत ज्यादा खुश थे। ओके, अब मैंने आपको ये स्टोरी क्यों सुनाई? ये स्टोरी मैंने आपको इसलिए सुनाई क्योंकि सुखवीर अकेला नहीं है, और भी बहुत सारे सुखवीर हैं। उनके नाम अलग हो सकते हैं। हो सकता है उसका नाम कमल हो, सुनैना हो, सपना हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन सब के सब कहीं ना कहीं IELTS Reading में स्टक हो रखे हैं। इन सब की हेल्प के लिए TARGET 9 एक video series लेके आया है जिसका नाम है IELTS Reading में बैंड चाहिए तो TARGET 9 आइए। अब ये सीरीज क्या है? इस सीरीज के अंदर हम IELTS Reading को डिटेल में डिस्कस करेंगे। क्या होती है IELTS Reading, एग्जामिनर आपसे क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, किस किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, कैसे उनको सॉल्व करना है, क्या strategies लगानी है, और जब आप उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे आपको क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, उनको कैसे ओवरकम करना है। और सबसे बड़ी बात, टाइम मैनेजमेंट। एक घंटे में 40 क्वेश्चंस कैसे करें, वो करना ही बहुत मुश्किल हो जाता है कई बार बच्चों के लिए। ये सारी strategies, ये सारे स्टेप्स आपको हम सिर्फ समझाएंगे नहीं बल्कि करके भी दिखाएंगे। यस, TARGET 9 के एक्सपर्ट ट्रेनर जो कि कैम्ब्रिज से सर्टिफाइड हैं, वो ये सारी ट्रेनिंग करके आपको IELTS Reading करके भी दिखाएंगे आपके सामने। एंड अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, इस सीरीज के अंदर आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और हमारी टीम आपको उसका जवाब देगी। अब ये एक ऐसी सीरीज है जिसे आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते अगर आप IELTS Reading में स्कोर लेना चाहते हैं। आप अगर आपका स्कोर का जो लेवल है, जो आपका टारगेट है वो 6 है, 6.5 है, 7 है या इवन 9 भी है, हर हाल में ये सीरीज आपका हेल्प करने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपको वो बातें बताएंगे जो आप कई बार हजारों रुपए क्लासेस में देकर भी नहीं सीख पाते। तो ये वो सीरीज है जिसका हर वीडियो आपने देखना है शुरू से लेके एंड तक बिना स्किप किए हुए। कुछ वीडियोस हो सकता है आपको एक से ज्यादा बार भी देखने पड़ जाएं। एंड आई प्रॉमिस यू, अगर आप हमारी सीरीज को अच्छे से फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली जो आपका Reading में स्कोर आप चाहते हैं वो जरूर आएगा और आपके चेहरे पर भी वही स्माइल होगी जो सुखवीर के चेहरे पर थी, जो उसने अपना रिजल्ट मेरे साथ शेयर किया था। तो what are you waiting for, please subscribe our channel. और हाँ, अगर आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जो IELTS Reading की प्रिपरेशन कर रहा है या करना चाहता है, तो उससे हमारी सीरीज आपने जरूर शेयर करनी है। ओके, अब जो नेक्स्ट वीडियो हमारा आएगा उसके अंदर हम बताएंगे IELTS Reading की तीन मेन प्रॉब्लम, उनके रीजन और उनके सोल्यूशन। तो आई होप आपको यहां तक जो हमने समझाया समझ। और दिस सीरीज, कौन सी सीरीज, Reading में बैंड चाहिए तो TARGET 9 आइए, ये है मेरा सरप्राइज आपके लिए। तो see you in the next video, तब तक के लिए bye bye, have a nice time.